नमस्कार मैं हूँ राजिस और आप देख रहे हैं कोब्रा पोश्ट लंबे इंतजार के बाद आखिरकार भारत में 5G सर्विसेस लॉंच हो गया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के प्रगति मैदान में इंडियन मोबाइल कॉंग्रेस 2022 की सुरुवात करते हुए देश में 5G सर्विस लागू कर दी है इसके साथ ही भारत ने टेक्नलोजी के नई दुनिया में प्रवेश कर लिया है बता दे कि आज से इंडियन मोबाइल कॉंग्रेस की सुरुवात हो गई है जो कि चार दिनों तक चलेगी और इसमें कई दूसरे इवेंट भी होने वाले है लेकिन इस कारिक्रम को I.N.C. 2022 5G की वजह से ज्यादा खास माना जा रहा है वही भारत पर 5G का कुल आर्थिक प्रभाव 2035 तक 450 अरब अमेरकी डॉलर होने का अनुमान है बता दे कि 4G की तुलना में 5G नेटवर्क कई गुना तेज गती देता है और बाधार रहित संपर्क मुहया कराता है साथी अरवो जुडे डिवाइस को वास्तविक समय में डेटा साजा करने में सक्छम बनाता है इस दोरान देश के तीन प्रमुख दूर संचार ओपरेटरों ने भारत में 5G तकनीक की छमता दिखाने के लिए प्रधान मंत्री के सामने कई तकनीकों का प्रदर्शन किया और प्रदर्शनी में PM के सामने High Security Router, Cyber Threat Detection Platform, Ambu Pod जैसी 5G तकनीकों का अनुभव कराया गया वाई Reliance Industries के अध्यक्ष मुकेश अंबानी ने कहा है कि दिसम्बर 2023 तक देश के हर कोने में जियो 5G की सेवा पहुँच जाएगी हलाकि सुरुवात में देश के सभी सहरों में 5G निटवर्क उपलब्द नहीं होगा और दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नाई समेत कई सहरों में सुरुवाती सर्वीसेस मिलेगी जिसका विस्तार अगले साल के अंति तक पैन इंडिया लेवल पर होगा फिलहाल मेट्रो सहरों में 5G कनेक्टिवीटी मिलेगी आपको बता दे कि 5G यूज करने के लिए आपको नए सिंकार्ट की ज़रुवात फिलहाल नहीं होगी और आप अपने पुराने सिंपर ही नई सर्विस यूज कर सकेंगे हलाके इसके लिए आपके फोन में 5G सपोर्ट होना जरूरी है और 5G सपोर्ट ही नहीं इसमें उन बैंड्स का भी होना जरूरी है जिस पर सर्विस उपलब्ध होगी और भारत में लॉंच हुए बहुत से मुबाइल 5G स्पेक्ट्रम निलामी से पहले के हैं ऐसे में आपको चेक कर लेना चाहिए कि आपके फोन में कौन से बैंड्स मिलते हैं और आपका ओपरेटर किन बैंड्स पर सर्विस प्रोवाइड करेगा ऐसा नहीं है कि 5G नेटवर्क पर आपको सिर्फ तेज स्पीड इंटरनेट मिलेगा बलकि ये सर्विस का एक मात्र पहलू है और 5G नेटवर्क पर आपको हाई स्पीड डेटा के अलावा बहतर टेलिकॉम सर्विसेस और कॉल कनेक्टिविटी मिलेगी यानि नए नेटवर्क पर हाई स्पीड डेटा के अलावा बहतर कॉल और कनेक्टिविटी मिलेगी कॉल मिलाकर इस नेटवर्क पर आपको टेलिकॉम एक्स्प्रियंस बहतर होगा और 5G सर्विसेस की निलामी जुलाई में सुरू हुई थी उसके बाद से ही लोगों को 5G सर्विसेस का इंतिजार था और आखिरकार भारत में 5G सर्विसेस की सुरूआत हो चुकी है हलाकि इसका पैन इंडिया एक्सपैंसन होने में वक्त लगेगा वाई जियो और एरटेल दोनों ही टेलिकॉम कमपनिया 5G सर्विसेस आफर करेगी और सुरूआत में टेलिकॉम सर्विसेस प्रोवाइडर्स का फोकस बड़े सहरो पर होगा हलाकि इसे यूज़ करने के लिए उनके पास 5G फोन होना जरूरी है और अलर्ट के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें और हां दोस्तों साथ ही हमारे वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलिए